हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कशन करेंगे immobiliser की, कि ऑटोमोबाइल्स में immobiliser का क्या फंक्शन होता है, कैसे कार्य करता है और immobiliser का जो कंस्ट्रक्शन होता है वो कैसा होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। immobiliser, immobiliser जो होता है एक एडवांस सिक्योरिटी डिवाइस होती है जिसके द्वारा गाड़ी को चोरी होने से बचाया जाता है जब तक कि गाड़ी में कोई ऑथराइज की नहीं लगाई जाए, जब तक गाड़ी को स्टार्ट नहीं किया जा सकता है। immobiliser होता क्या है? immobiliser system एक प्रकार का सिक्योरिटी सिस्टम है जो किसी व्यक्ति को अनुचित चाबी द्वारा व्हीकल को स्टार्ट करने से रोकता है। इस सिस्टम में एक ट्रांसपोंडर की का प्रयोग किया जाता है। इसमें ऑथराइज इग्निशन की के की कोड संग्रहित होते हैं। यदि अनऑथराइज की द्वारा इंजन को स्टार्ट करने की कोशिश की जाती है तो ईसीयू एक सिग्नल ईसीएम को भेजता है तथा ईसीएम फ्यूल डिलीवरी एवं इग्निशन को रोक देता है एवं इंजन डिसेबल हो जाता है तथा व्हीकल स्टार्ट नहीं होता है जब तक कि गाड़ी में ऑथराइज की नहीं लगाई जाए। immobiliser एक एडवांस सिक्योरिटी डिवाइस होती है जिसके द्वारा गाड़ियों को चोरी होने से बचाया जा सकता है। इसको anti theft system, anti car theft system या प्रिवेंट car theft system भी इसको बोला जाता है। immobiliser गाड़ी की सिक्योरिटी को बढ़ाता है और चोरी होने से बचाता है जब तक कि गाड़ी में ओरिजिनल ट्रांसपोंडर की, मतलब इसमें एक स्पेशल स्मार्ट की का प्रयोग किया जाता है जिसमें ट्रांसपोंडर चिप लगी रहती है। जब तक उसमें ट्रांसपोंडर की नहीं लगाई जाती जब तक गाड़ी को स्टार्ट नहीं होने देता है। यह सिस्टम इग्निशन सिस्टम के साथ साथ फ्यूल सिस्टम को भी डिसेबल कर देता है। मतलब इसमें यह सिस्टम जो होता है वो दोनों जो फ्यूल सप्लाई सिस्टम, अगर, अगर किसी कारणवश से चोर जो होता है अगर गाड़ी कोई चोरी करता है और इग्निशन सिस्टम को वो बाईपास कर देता है तो immobiliser क्या करता है, जो फ्यूल सप्लाई सिस्टम है उसको भी वो लॉक करके रखता है जब तक कि उन दोनों का जो ट्रांसपोंडर की और ईसीयू की जो कोडिंग है वो आपस में मैच नहीं होती तब तक वो स्टार्ट नहीं होने देता है। आज हम जो डिस्कशन करेंगे उसमें सबसे पहले हम immobiliser का फंक्शन, उसका सर्किट, कंस्ट्रक्शन और वर्किंग के बारे में हम डिस्कशन करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इसका फंक्शन देखते हैं कि immobiliser का जो मेन फंक्शन होता है वो क्यों होता है। immobiliser का फंक्शन होता है कि जब तक गाड़ी में ऑथराइज की नहीं लगाई जाती है तब तक वो उसके फ्यूल सिस्टम और इग्निशन सिस्टम को लॉक करके रखता है। ये आप यहाँ पर देख रहे होंगे एनिमेशन द्वारा, जैसे फ्यूल सप्लाई सिस्टम और इग्निशन सिस्टम को वो लॉक करके रखता है। ये मेन फंक्शन होता है जब तक कि गाड़ी में ऑथराइज की नहीं लगाई जाती है।
immobiliser का जो कंस्ट्रक्शन होता है या जो उसका फीचर होता है उसमें रिमोट का भी इस्तेमाल किया जाता है और एक स्मार्ट की का भी इस्तेमाल किया जाता है, जो कि यहाँ पर आप देख रहे हैं। जो की होती है, की पर एक ट्रांसपोंडर चिप लगी रहती है। इस ट्रांसपोंडर चिप जब इसको हम की को इंसर्ट करते हैं इग्निशन की में या इग्निशन स्विच में हम इसको इंसर्ट करते हैं, तो इंसर्ट करने के बाद क्या होता है, ट्रांसपोंडर चिप एक्टिवेट हो जाती है। और ट्रांसपोंडर चिप एक्टिवेट होने से क्या होता है, उसका सिग्नल जो होता है वो ईसीयू को जाता है और ईसीयू की जो कोडिंग है वो इग्निशन की की कोडिंग के द्वारा जब तक मैच नहीं होती तब तक वो इग्निशन को स्टार्ट नहीं होने देता है। <coughs> सॉरी। और यहाँ पर आप देख रहे हैं रिमोट है, रिमोट पर भी एक ट्रांसपोंडर चिप लगी रहती है। इस ट्रांसपोंडर चिप का संबंध जो होता है वो इसमें लगी बैटरी के साथ होता है। जब हम इस रिमोट को गाड़ी के नज़दीक ले जाते हैं तो उस टाइम में इन दोनों की जो कोडिंग है वो मैच होगी, तो उसी का मैच होने के बाद ही वो गाड़ी को स्टार्ट होने की परमिशन देता है, अदरवाइज वो उसको परमिशन नहीं देगा कि गाड़ी को स्टार्ट किया जा सकते हैं। अब इसका कंस्ट्रक्शन देखते हैं कि जो immobiliser होता है, immobiliser का जो कंस्ट्रक्शन होता है वो किस प्रकार से होता है, क्या-क्या चीज़ें उसमें लगी हुई होती हैं। सबसे पहले मैंने आपको दिखाया यहाँ पर की, की पर जो होती है एक मेटल कॉइल और एक ट्रांसपोंडर चिप लगी रहती है। और जो इग्निशन स्विच आप देख रहे हैं, इग्निशन स्विच पर आप यहाँ पर देख रहे होंगे, यहाँ पर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक कॉइल लगी हुई होती है। ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक कॉइल में करंट बनता है। करंट कब बनता है? जब हम इग्निशन की को इसमें इंसर्ट करते हैं तो उस टाइम पे यहाँ पर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक करंट बनता है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक करंट बनने से क्या होता है, ट्रांसपोंडर चिप जो होती है वो एक्टिवेट हो जाती है और एक्टिवेट होने से क्या होता है, वो सिग्नल कहाँ ईसीयू को भेजता है। इस प्रकार से ये कार्य करता है। और जहाँ इसमें जो और जो पार्ट्स लगे होते हैं उसमें आप देख रहे होंगे एक ईसीएम होता है और ईसीयू होता है। ईसीयू का संबंध फ्यूल सप्लाई सिस्टम के साथ होता है और ईसीएम का सब सिस्टम जो संबंध होता है वो स्पार्क प्लग के साथ होता है। और एक यहाँ पर आप रिमोट देख रहे होंगे, रिमोट पर यहाँ पर अनलॉक और लॉक की होती है। तो जब हम अनलॉक करते हैं तो इसको जब गाड़ी के नज़दीक हम जाते हैं तो जब हम अनलॉक करते हैं तो इसमें से सिग्नल निकलना शुरू होते हैं। उस सिग्नल को ईसीयू कैच करता है और ईसीयू आइडेंटिफाई करता है कि ये जो रिमोट है ये एक्चुअल ऑनर यहाँ पर है या नहीं है, या जो रिमोट है वो इसी गाड़ी का है नहीं है, उसको वो आइडेंटिफाई करता है और उसी के बाद से वो गाड़ी को स्टार्ट होने देता है। अब इसका वर्किंग देखते हैं कि वर्किंग कैसे करता है। जैसे मैंने अभी आपको समझाया था कि इसमें की होती, की को जब इंसर्ट किया जाता है तो इंसर्ट करने से क्या होता है, जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक कॉइल आप यहाँ पर देख रहे हैं, यहाँ पर एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक कॉइल है। तो जैसे ही हम की को इंसर्ट करते हैं तो इंसर्ट करने से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक कॉइल जो होती है वो एक्टिवेट होती है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक कॉइल एक्टिवेट होने से क्या होता है, जो ट्रांसपोंडर चिप आप यहाँ पर देख रहे हैं, ये ट्रांसपोंडर चिप एक्टिवेट हो जाती है। ट्रांसपोंडर चिप एक्टिवेट होने से क्या होता है कि इसमें एक डिजिटल कोडिंग जो होती है वो कोडिंग ट्रांसपोंडर चिप के द्वारा कहाँ ईसीयू पर जाती है और वो कोडिंग जो होती है एज ए पासवर्ड, जब वो कोडिंग आपस में मैच होती है तो मैच होने के बाद क्या होता है, ईसीयू जो होता है वो कमांड देता है ईसीएम को, ईसीएम से स्पार्क की सप्लाई, इग्निशन की सप्लाई और ईसीयू के द्वारा फ्यूल की सप्लाई जाने लगती है और गाड़ी स्टार्ट हो जाती है। तो इस प्रकार से ये कार्य करता है। और यह यह सिस्टम जो होता है ऑथराइज की के बिना इंजन को स्टार्ट नहीं होने देता। इस सिस्टम में एक विशेष डिजिटल ट्रांसपोंडर की या इस, जो स्मार्ट की होती है उसका उपयोग किया जाता है। इसमें एक ट्रांसपोंडर चिप लगी होती है जिसमें इलेक्ट्रॉनिक सेफ्टी कोड एवं व्हीकल के पासवर्ड को स्टोर करके रखा जाता है। अगर दोनों कोड आपस में मैच होंगे तभी गाड़ी को वो स्टार्ट होने देगा, अदरवाइज़ नहीं होने देगा। और मैंने अभी जैसा आपको बताया कि की को जब हम जब कई बार क्या होता है कि जब अगर गाड़ी की की खो जाती है तो इसकी की को आसानी से बनाया नहीं जा सकता। ये इसका सुरक्षा सेफ्टी फीचर्स ये भी है कि गाड़ी को की आसानी से नहीं बनाया जा सकता, गाड़ी को बाईपास करके इग्निशन के वो बाईपास करके स्टार्ट नहीं किया जा सकता है। तो जब गाड़ी की की खो जाती है तो हमें जो व्हीकल होता है और व्हीकल को हमें ऑथराइज डीलर के पास ले जाना पड़ता है। तो डीलर क्या करता है, उसकी जो ओरिजिनल की थी उसको डिकोडिंग करके उसको निष्क्रिय कर देता है, डिसेबल कर देता है और एक जो नई की की जो डिमांड है वो मैन्युफैक्चरर को भेजता है और मैन्युफैक्चरर के बाद द्वारा वो एक नई की बन के आती है, उसके बाद ही गाड़ी को हम स्टार्ट कर सकते हैं। तो ये था immobiliser. तो ये आपके समझ में आया होगा। Thank you everyone.